मिधां वक्ालीस से होंगे आज की व्यडियो में आपको दिखाते हैं कि फॉट अन्य है डिखाृ्टायप कीसे संब्ल करते हैं NRD आ वीजारा में इसमें नाकिसी किसम की किसि इसमारीट की जुरूट पड़ती है इसम्मिक अध्रे क Tube मेरे साथ आपको दिखाते हैं कि एक्या है क्या है एक्या का फुर्णिचर एसेंबल करना किस कदर आसान है और इसको रखना जो है वो किस कदर आपके लिए मेरे साथ वीडियो एंड तक देखिएगा ताकि आपको पता चल सके कि हमारे मिल्कों में आज भी वो रवायती तरीकों से जो फरनीचर मनाया जाता है उस पे किस कदर मेहनत किस कदर मुशक्कत लगती है और यह एक्या का फुर्णिचर हर बंदा हर अपने घर में खुद ही से कर सकता है बगार किसी की मदद से यह चोटे से फ्लैट पैक्स में आता है और उन फ्लैट पैक्स में से जब आप उसको खोल के निकालते हैं तो चंद टुकड़े लकड़ी के या वो उसके चिप बोड़ कोते हैं तो यह लेकिन जब आप उसको जोड़ते हैं वो इंताई मस और इसके बाद उसका फर्दर सेंब्लिंग का पूरा प्रोसेस जी हागा इस का नाम है यह उसका आर्टिकल नंबर सामने आप देसके हैं 00415052 यह दो पैक्स में हैं दोनों पैक्स यह आपके सामने हैं इसको खोलते हैं तो यह पुते पैस्टें इसके पाद सिस्टा का क्ये क्यों को सामने का सिकतना यह जी हमने इसको खोल दिया पैक्स को यह सबसे उपर जो है यह वाइड कलर और ब्राउन बैक्स यह इसके का पैक कवर है यह है जी इसके टॉर्स लंबे वाले सारे के सारे यह दो पीसिस इसके साइट होंगी यह इसके टॉर्स की साइट से इसका पाटम लगजा है मुझे जिससे की पीट बनेंगे यह इसके रस्टेरिया यह पैकिंग है इसके अब देख सकते हैं आपके सामने कुली पढ़िए देख से इसके पाटम पर ने में जो साइट हैं कंप्लीट गई लूने सबसे पहले इस पे और वाज़िक कर दिया गया होगा है इसको बनाना के साथ और यहीं स्ट्रेक्शन मैनूल होता है जिसके अगर आप फालो करते रहें स्ट्रेक्शन तो आप इतन मिनर्स इसको इसेंबल कर लेते हैं यह एक्या है बड़े कमाल के हैं जिनको आज के जमाने में डू इट यूरसेल्फ टी आइवाई कहते हैं डू इट स्ट्रेक्शन वैलून को और देखेंगे कि यह साइड को इसको किस तरह से जोड़ा किया है यह दुनों इसकी राइट लाफ्ट साइड्स है और राइट लेफ्ट साइड्स के अंधर हमने यह पिंस लगा देन आ है वैह बाइट कलर की इस आप देख सकते हैं कि सारे होल्स ह और ये दोनों पिन्स हमने जब लगाई तो ये हमारे पास एक चोक्टा सा बन गया ये देखने जा ये पिन्स होल्स है इन पिन्स के होल्स के अंदर पिन्स को लगाना ही जो हना वो ही सबसे एहम और खास ट्कनीक का काम होता है ये आपके सामने चोक्टा बन गया है इसको पांच मिन्ट भी नहीं लिए अब हम इसके लगाएं के जी बैक इसका बैक कवर तो बैक कवर लगाने के लिए हमें इसको उल्टाना पड़ेगा कार्पिक पे ये आप देख सकते हैं चारों तरफ से किस कदर आसान है लेकिन ये सिर्फ पिंस लगी है अभी और कुछ नहीं लगा कोई कील कोई ग्लू नहीं लगा लेकिन ये किस कदर मजबूत हो गया कब लिनी सकती ये आप देख सकते हैं उसके जो है न वो उसमें ग्रूविंग हुई हुँए है ये इसकी रिवर्टस है जिन रिवर्टस के साथ इसके back cover जो है वो लगेगा इस पहले विन बोर्ड में इसके बेस में लगा लेग trained ये जितने भी होल्स हैं इनके उनके अंदर ये रिवर्ट्स में फ्लास्टिक की लगगी है ये दूसरी साइट पर हमने लगा लिए ये चार चार रिवर्ट्स यां वो दोनों साइटों के हैं यह देख सकते हैं अब हम ये जो बैक कमर की वाइट शीट सबसे उपर पड़ी तो इसको निकाला और इसको इन जहां ये ग्रूविंग होगी है और इसको डालके तो इसको स्लोली मूव करेंगे यह देख सकते हैं अब वो रिवर्ट्स विम्ने प्वेले लगाई थी उन रिवर्ट्स के अंदर ये प्लास्टिक के नेल्स हैं जो इन में फिक्स हो जाएंगे तो इन यह नहीं यह नहीं यहरे नेल्स विम्ने लोट्ट्स और बड़ाने के बाद ये पहले से जड़ मस्भूत हो गया है अब इसको उठाना मूव करना पहले की निशुपट ज्यदा आसान होगा जब इसको चोप उठा था सिर्फ एक प्रेम था ये चार हमने लगा दिया है ने देखने दो चार दो चार चार रिवर्ट्स और नेल से तरह है चार रिवर्ट्स अर्नेल जितर है और यह उपरो लाइसा जो एक्स्रा है इसके साइडों पर शीट जब शीट आएगी तो यह उसका टाप बन जागा है यह लॉक है जी ताके यह जो हमने बैक कवर लगाया है वह बैक कवर रिवर्ट्स ने तो पकड़ लिया लेकिन वह उसक यह आप देख सकते हैं कि लॉक्स हैं यह लाख लगे तीन लाख से दर हैं और तीन लाख से दूसरे साइड पर हैं अब इसकी शकल यह बन चुकी है अब हमने इन सुराखों के उपर इसकी साइड वाल्स जो हैं वह फिक्स करनी है ताकि दो स्टेप जो इसके उपर बनने हैं वह बन सकते हैं अब देख सकते हैं कि अंदर से ही मकमल हो गई है अच्छा जी अब अपर साइड वाल्स की टाइम आ गया है तो यह आप देख सकते हैं कि यह जो बुड़न जैट्स हैं या इसके पिन्स हैं या रिवर्ट्स हैं बुड़न अब इनकॉमने इस्तमाल करना है यह मेरे हाथ में अब यह इसमें डालेंगे और यह यह यहां डालेंगे यह लेंची यह हमने उसका अपर टाप उसकी साइड वाल्स और टाप को फिक्स कर दिया है बगाएर किसी ग्लू किसी स्क्रू यह किसी गम के और अब इन फुटन स्टिक्स के साथ अब इसको हम फिक्स कर देंगे हमने अपर और लोई पॉर्शन को मजबूत करने के लिए हम यहां लगा रहे हैं मैटल की प्लेट्स अब इन मैटल की प्लेट्स में पहले की तरह वही प्लास्टिक के स्क्रू लॉक्स लगाएं आँ और स्क्रू लॉक्स को टायट करने के लिए लगा दिये प्लास्टिक के ड्रिवर्ट्स या नेर्फ्ट्स के तो अब देख सकते हैं कि यह प्लास्टिक प्लास्ट्स प्लेट्स वे दोने तरफ अमने लगा दी है और उनके अंदर लॉक्स या रिज़ लगा के उनके अंदर फिर ये प्लास्किक किनेज जो हैं वो दबा दी है ताकि यह मेटल की प्लेट्स वह हैं वो उपर और पोर्शन को उचीटा क्रिप कर लें तो अब देख सकते हैं कि किस कि प्लास्टिक के दौने साइट पे아ं व हैं दो बेक लॉक लगा दिया है और अब अमने इसटी प्लास्टिक की टी टाइप्स ये गआभ वाडू लगा दी है पर बजा करर और वाले पोशन और लोय वाले पोर्शन के ताकि जब डिवार के साफ लगे तसम यह लेमिनशन है यह पंट नहीं ङाए ख्राब नहीं जा और दूसरा दिवार के साथ लगाने में किसा इक सिर्फिक उड्विल ना हो और दिवार को भी एक दोड़ना हो यह पार्टिशन बूर्ड है यह अब देख सकते हैं यह इसके बैक साइड बनी है और यह इसके बनी है जी फ्रंट साइड अब हमने इसके पार्टिशन करनी है और इसमें लगाने है दर्वाजे यह हमने इसके कब्से लगा दिये हिंजिस और इसी तरह नीचे और यह पहली और आखरी पार हम स्क्रूड्राइवर इसमाल कर रहे हैं और वो भी सिर्फ और सिर्फ इन कब्सों को यह डूरें जिसको लगाने के लिए और किसी जगा पर आखरी तक हमने स्क्रूड्राइवर इसमाल नहीं किया किसी जगा पर किसी जगा पर क्लू कोई नेल कोई कील्ड नहीं लगाया कि यह दूसरे दर्वाजे क्या करें यह लेंजी कुटिट होगे यह दोनों दर्वाजे हमारे फिक्स होगे अब इनको उठा के हम और अब यह इसकी पार्टेशन यह प्लास्टिक की रिवर्ट्स यह पेंस जिनके साथ हम पार्टिशन बोर्ट्स यह वो उनके उपर रखतेंगे यह मैटल की पिंस है जो हम इन होल्स में डाल देंगे यह होल्स आप अपनी मर्जी से उपर ने चर्चेस कर सकते हैं यह ऐसे ही एक पीछे और दो रिवर्ट्स यह पिंस दूसरी साइड पे और टोटल चार रिवर्ट्स के उपर एक बोर्ट जो है वो स्टे कर जाएगा यह तीन होल्स हैं इन में आप अपनी मर्जी से से उपर या नीचे कर सकते हैं इस किसम के अपनी चीज़ें रखनी है उस किसम के आप अजिस्मिंट कर सकते हैं यह आपकी के लिए उना ने पहले से ही सैटिंग इस किसम की बनाई होते है कि आप अपनी मर्जी से उसको जहां मर्जी फिक्स कर लें यह आप देख सकते हैं किया यह कंप्लीट होगी अब इसमें बोर्ट रखते हैं यह आखरी रिवट चैलेंज जी यह अब देखनें जी हमने बोर्ट भी रखती है पार्टिशन भी होगी और दर्वाजे पे लिगा दिये यह बिलकुल अब आप के लिए उसको उठाएं और रखें और यह सामने आप देख सकते हैं यह चुटचचच चुटच पीसिस अमने लगाया हैं यह पीसिस उसको सिर्फ इसलिए लगाया हैं कि जब आप दर्वाजा बंद करें तो वो जो एक टक की आवाज आती है जो बहुत कानों को बुरी लगती है वो टक की आवाज आपको ना सुनाई दें आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे और मेरी यह वीडियो देख सकते हैं फेस्बुक पे भी नौडिक मिरर के नाम से और इंस्टाग्राम पे सलीम0105 के नाम से अब आप यहां से इसको उठाएं और इस्तिमाल करें आजरीन तो अमीद आपको IKEA के hacks IKEA की परणीचे जोडने की वीडियो प्संद आई होगी अगर यह वीडियो प्संद आई है तो लाइक का बटन दबाना मत भूलिए और अगर आप बीताक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए मैं हूँ आपको बहुत मश्कूर तो अगली वीडियो तक ड्राब राख़ा कि अगर कि अगर कि